हिमाश प्रिदेश में आसे बज़स सत्र की शुरुवात राजवपाल के विभाशन के बाद कल तक के लिस्थगित हुई कारवाई 7 अप्रेल तक चलने वाले बज़स सत्र में होंगी कुल 21 बैठके हरियान विधासबा में बज़स सत्र के तीसरे दिन जाट आरक्षन के मुद्धे पर चर्चा विपक्षने की मुकदमे वापस नेनी की मांग मुख्य मंत्री मनोहलाल बोले आंदोलन और उपद्रव एक नहीं सूत्रों के हवाल से खबर अब साथ मार्च को पेश होगा हरियान का बज़ट रामजस विबाद पर हरियान के मंत्री आनुल विज का बयान कहा पिता की शहादत पर राज्मीती कर रही है पेडिता पहलवान यूगेश्वर दत का बयान सैनिक जिस युद्ध में शहीद हुए वो पाकिस्तान के साथ लड़ा गया था परिदाबाद में कई मकारों के चूटने के नोटिस से मचा हरकाम सेक्टर पच्पन की हाउसिंग बोर्ज कॉलनी के लोगों पर लगा सरकारी जमीन पर वैद कबजा करने का रोप खन्ना में हुई डेडा प्रेमी पितापुत्र की हत्या के मामले में डिज़िपी लोग और्जो ने दिया पांच दिन में आरुप्यों की गिरफतारी का भरोसा भरोसा के बाद पेड़ित परिवार ने धगना किया खत्म SIT का भी मामले में किया गया है गठन अमबाला के नारायन गड सज़ोरा रोड पर टवेरा और डंपर की टकर में आठ लोगों की बहुत तीन लोग घायल चंडिकर पीजिया में चल रहा है घायलों का इलाज हाथ से किबाद से डंपर का ड्राइवर फरार यमना दगर में एक स्कूल में सामने आया टीचर का टॉच्चर मानिता प्रप्त नहीं होने के चलते शिक्षव भाग में स्कूल बंद करने के दिये आदेश बच्चों को दूसरे स्कूलों में शिफ्ट करने की बात कही तापमान बढ़ने से हिमाशो के नारकंजा में तेज़े से पिगल रही है बर्फ स्नो गेम्स का लुट्फ उच्छाने वाले लोगों में निराशा आसे अमनात यात्रा के लिए शुरू हुआ रेजिस्ट्रेशन बाब बर्फानी के दशनों के लिए कुछ चुनिंदा बैंकों में किया जा सकता है पंजी करन 29 जूम से 7 अगस्त तक चलेगी श्री अमनात यात्रा